कि दोस्तों आज आज का लेक्छर वेलु टैप और रएफ़र्ञ्स टाइप की यूपर है और बिंसकर लिएब आज बो बताहँ का फ़ुछ ऌप हमारी कपुर्टर की मेमरी है उसमें किस तरह चाहते हैं तो फॉस्ट अफॉल हमारे क्विटर की मेंवरी दो इस्तों में डिवाइड है एक है स्टैक और एक है हीप स्टैक का पॉर्शन हीप से बहुत छोटा होता है तो इसलिए बाद जुकात आप अक्सेप्शन देखती होंगे अगर आपने प्रोग्रेमिंग की है अधर एक्सेप्शन आती थी स्टैक ओवरफ्लो इसलिए एक्सेप्शन आती है क्योंकि स्टैक फिल हो जाता बहुत जल्दी लेकिन हीप उसका साइज बहुत ज्यादा होता है इसलिए आपने कभी जिए एक्सेप्शन ही सुनी हीप ओवरफ्लो एक है तो value type हर एक वो type है जो कि struct से मिलके बनी है जिस तरह हमारे पास integer है मैं इधर integer का variable बनाता हूँ int is equal to 10 ठीक है अब यह integer एक type है अब आप देखिएगा कि integer type इस struct से मिलके बनी है इसके आप माउस आपर करें तो वो बताएगा कि integer है माउने इस struct से मिलके बनी है जिसका मतलब है कि int is value type ठीक है और आपको पता है जो भी value type है वो stack के अंदर store होगी ठीक है इसी तरह अगर आप type देखें यह program तो program जो type है वो किसे मिलके बनी है class से अगर इसका हम object बनाते हैं इस तरह program pg equal to new program ठीक है तो program के पड़ा mouse अवक करें तो बताएगा कि यह class से मिलके बना है इसका मतलब है कि यह एक reference type है और जितनी भी reference type होँगी वो store होँगी heap के अंदर ठीक है तो यह basic concept मैंने आपको बताया है तो अब मैं आपको इनकी working समझाता हूँ कि memory में यह किस तरह object aq पर एक store हो रही होती है अगर आपको इसकी समझ आज़ेगी तो आपको up की समझ आज़ेगी ठीक है तो यह lecture आपके लिए बहुत important है तो आपने बहुत conscious होके यह lecture सुनना है तो इस lecture को हम start करते हैं value type से ठीक है तो मैं एक struct बनाता हूँ और इसका नाम मैं हख देता हूँ student और इसके अंदर रखता हूँ public int age public int marks तो मैं क्या करता हूँ इस है student का एक object बना लेता हूँ और std.age equal to 10 and std.marks equal to 100 अब मैं आपको बताता हूँ कि जब यह program compile होगा run होगा execute होगा तो उस सुरत में जो object है student का यह computer memory में किदर store होगा तो मैंने आपको बता है कि हमारी जो computer memory है वो दो स्रेमेंट वाइड है इस बना देता हूँ खिक है तो एक जो इसका हिसा है छोटा सा वह हिसा है इसका stack का मैं इसका बना देता हूँ खिक है और इसका लिख देता हूँ stack और दूसरा जो बाकी का इस है वो है heap तो आप खुद देख रहे हैं कि stack relatively बहुत समाल है heap से तो आप देख रहे हैं कि जैसे ही यह program run होगा जैसे ही यह वड़ी line execute होगी तो होगा यह कि जो student का object है वो इदर बनेगा तो student का object का size कितना होगा जितनी उसके अंदर types define होगी ठीक है तो इसके अंदर दो types define है integer की तो इसका मतलब पर इदर एक box बनेगा ठीक है और इस box का नाम है std और इसके अंदर दो इसे हैं एक ही size का age का और एक ही size के marks का तो इतर क्या होगा कि यह वाला जो box है यह दो से में डवाइड होगा तो यह वाला portion है किसके लिए age के लिए खीक है और यह वाला portion है marks के लिए तो इतर में जड़ा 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 तो यह हमारा एक object मनावा है student का कि जिसके दो इसे हैं एक age का और एक marks का है और यह पूरा जो object है वह store हुआ है stack के अंदर अब क्या होगा कि जब यह वारी next line दर एक्जिक्यूट होगी std.age equal to 10 तो होगा यह के std यह है तो वह age वले portion में जाएगा और इदर जाके value लिख देगा 10 इसी तरह जब यह next line जब execute होगी std.marks equal to 100 तो होगा यह के std.marks यह वाला call होगा तो इदर आके यह 100 श्टोड करतेगा तो यह है तो यह है हमारा memory management जो के value type के लिए जो stack में store होगा तो यह हमारा first step जिसमें हमने सिख़ा है के value type stack में store होती है और stack में जब एक object store होगा value type का तो वह किस तरह से store होगा एक उसका object बनेगा उसके portion divide होगा और उसके अंदर data वगेरा save होगा और उस portion का कोई नाम होगा इस तरह यह std है और उसके अंदर सब portion है अब चलते है next step के अंदर उसके अदर हम करेंगे यह मैं एक और video बनाता हूँ student का और उस student के अंदर मैं वह वह तमाम values रखना चाहता हूँ जो कि इसकी है तो क्या करता हूँ कि इदर code लिखता हूँ student std2 equal to std ठीक है तो मैंने का किया कि अब यह वाला code execute होगा तो जब यह वाला code execute होगा तो होगा है कि इदर एक option बनेगा std2 के लिए तो सबसे पहले std2 का size उसना होगा जितना इसका है इसके भी दो portion होगी एक portion age के लिए होगा और एक portion marks के लिए होगा और इसके भी वही तमाम values copy होगी जो के std की अंदर है std के age के अंदर जो value होगी वह इसके अंदर आएगी इसी तरह marks के अंदर भी वही value आएगी जो के std के अंदर है तो इस ब्लॉक का नाम क्या है इसका नाम है std2 तो अब मैं आपको प्रता हूँ के इस तरह से जब हम coding करेंगे तो इसका नुफसान क्या होगा अब पर स्पोर्स करें के std2 हमें प्रता चलता है कि तो student है उसकी age 10 नहीं है उसकी age 12 तो आप करेंगे सिंपल आप करेंगे के std2.age equal to 12 कर देंगे आप ठीक है तो होगा यह के यहां पर इसकी value overlaid हो जाएगी और new value जो होगी वह होगी 12 लेकिन है अब आप यहां पर देखें कि हमने जो value change की age की वह सिरफ इस box में change हुई है ठीक है वह इस box में change नहीं हुई क्यों नहीं change हुई क्योंकि यह वाला box से उसके साथ लिंक ही नहीं कर रहा किसी तरह से तो इसका नुकसान क्या होगा कि मुझे अब इस std2 की भी age change करनी पड़ेगी क्योंकि यह दोनों student सेम हैं तो दोनों student के इंदर same values होनी चाहिए तो फिर मुझे क्या करना पड़ेगा कि इदर मैं code लिखोंगा एस std के लिए भी age equal to 12 उसे भी मैं बताऊंगा कि तुम भी अपनी age change कर लो ठीक है और इदर आप लिखो 12 तो यह है इसका पहला नुकसान वैल जो इसका second नुकसान है वो है memory size का आप देखें कि जो same data है वो यहां पर भी है और यहां पर भी है तो सबसे पहले आप देखें कि यह जो block जब भी बनेगा student का option बनेगा तो वो कितनी memory लेगा तो आपको पता है कि किसी भी type की जो memory होती है वो depend करता है कि उसके अंदर आपने कितनी sub types बनाई हुई है ठीक है और वो कितनी memory लेती है memory के अंदर तो आपको पता है कि जो age है तो age हमेशा commuterine के लिए memory लेती है 4 bytes ठीक है इसी तरह जो marks है marks जूंकर int है तो यह भी 4 bytes memory लेगा तो टोटल कितनी होगे हमारे पास 8 bytes ठीक है तो जब भी एक block बनेगा ना तो एक block हमेशा 8 byte का होगा अभी आपको 8 bytes से कुछ भी महसूस नहीं हो रही होगी लेकिन इस example के लिए आपने यह suppose करना है कि integer 4 bytes नहीं लेता है बलके 4 MB लेता है ठीक है तो हम इदर 8 bytes नहीं लिखेंगे बलके यहां पर मैं लिखता हूँ कि यह 8 bytes नहीं है बलके 8 megabytes है जब भी एक object बनेगा तो memory में जो size होगा वह 8 MB का होगा तो अब इसका size कितना हो गया 8 MB का तो अब आप देखें कि जब हमने एक नया object बनाया student का तो उसने भी memory में कितना size लिया 8 MB का ठीक है यहां पर देखें और एक लिको में एक code code लिखता हूँ student std3 equal to std ठीक है तो मुझे दुबारा वह variable चाहिए जिसके अंदर वह तमाम information नहीं हो जो के पहले वाले variable के अंदर है फिट दुबारा इदर एक block बनेगा ठीक है और फिट दुबारा वह सारा काम होगा ठीक है और फिर दुबारा वह सारा काम होगा ठीक है और यह भी कितना साइट लेगा memory के अंदर 8 megabytes तो अब हो क्या रहा है हो यह रहा है कि हमाड़ी जो memory है ना वह जल्दी से फिल होती जा रही है ठीक है देखें कितनी स्पीड से memory फिल हो रही है इसी वज़ए से ना स्टैक और फ्लो का जो एरर है वह आ जाता है इसलिए आता है क्योंकि आपकी आपकी ये memory फिल्दी होगी है तो आप आप देखें ना कि आपकी ये memory भी आपकी वेस्ट है करना पड़ेगा तो इसमें भी होड मैंनली क přेदब और इसमें भी होड मैंनुली करना पड़ेगा तो ये स्थान है अगर हम एल्युर टाइप अप्रोच लेकि एप्नी आप तो इसका जो solution है वो यह है कि आप reference टाइब यूज किया करें यानि कि आप object oriented programming यूज किया करें तो जब भी object oriented programming यूज होगी उसमें classes यूज करते हैं ठीक है तो हमेशा object oriented programming में class का जब भी एक object बनेगा वो हमेशा heat में store होगा तो यहां पर देखें कि इसका size भी बहुत बड़ा है तो जिस वजब से यहां पर memory फुल होने का chance भी बहुत काम होते हैं ठीक है तो अभी मैंने आपको जोगी बी चीज़ें बताई हैं वह सारे theoretical बताई हैं तो अब मैं उसको implement करके बचाता हूँ कि जब हम std की value जब std2 में copy करेंगे और वही value जब std3 में copy करेंगे तो वह सारे individual अपनी memory लेंगे जिसका मतलब है कि जब हम std की age करेंगे तो वह value std2 में reflect नहीं देखना ही std3 में ठीक है तो इसको हम implement करते हैं तो मैं देखा करता हूँ कि student std2 equal to std और student std3 equal to std जब हम देखा तो मैं देखना हुए कि student की मुझे पृदा चलता है कि बाद में उसकी age होगी है तो मैं std.age करता हूँ उसकी age होगी 12 तो मैं देखना चाहता हूँ कि इसके जोब मैंने age चेंज की है क्या std2 की भी age होई है कि नहीं तो std2 की अभी age क्या होगी वह हम देखते हैं control f5 तो हमें यह result मिला कि std2 की जो age है ठीक है वह 10 है तो यह हम देखते हैं कि इधर 10 क्यों show हूँ है हलाकि हमने std के अंदर जो value है वह update कर दिये age की लेकिन std2 है उसके अंदर age की value वह 10 की 10 है यह ऐसा क्यों है वैल यह हमना step by step देखते हैं कैसा क्यों हूँ है जब हमने इस line के ऊपर हम आया है जब यह line execute होई है तो हुआ है कि इसका एक object बना है memory के अंदर थीक है और एक block हमारे पास तो एक block हमारे पास std और एक block हमारे पास std2 जब यह वरी line execute होई है तो यह वरा block memory के अंदर बन गया है ठीक है तो फिर बाद में जब हमने std.age की value चेंज की है तो इसने क्या किया है सिर्फ इसकी value चेंज की है तो यहां पर क्या आ गया 12 तो यह वली value आप देख रहे हो कि std2 में reflect नहीं जिसका नुकसान क्या होई कि मुझे खुद ही manually std2 की values को change करना पड़ेगा ठीक है तो इदर आके जब मैं std2.age equal to 12 करूँगा फिर वो change वहां पर reflect होगा अब हम लेक्चर के second part की तरफ shift करते हैं उस पर हम करेंगे यह कि जो type हमें struct से बनाएं उसको हम class में convert कर देंगे और देखेंगे के जब हमने इस तो class में convert की है तो हम देखेंगे के memory management में इसका behavior किसना change होगा तो first मेरे आपको बताया लेक्चर के start में जो भी type class में मनी होगी उसका जब भी हम object बनाएंगे वह हमेशा reference type होगा और हमेशा reference type heap में store होगा यानि कि student का यह वाला जो object है यह memory में heap के अंदर store होगा तो चलिए इदर हम बनाते हैं एक simulate memory का computer memory का तो आपको पता है कि यह वाला portion है stack के लिए जो छोटा सा है और यह वाला portion है heap के लिए ठीक है इदर मैं लिख देता हूँ यह है heap और यह है stack ठीक है तो जब यह वड़े line execute होगी ना तो इस line के अंदर ना डो portion है पहला portion है कि एक std एक variable है और एक object है ठीक है तो जितने भी variable होगे ना वह हमेशा store होंगे stack के अंदर और जितने भी object होंगे वह हमेशा store होंगे heap के अंदर ठीक है तो यह concept आपने याद रखने है तो मैं इदर क्या आगता हूँ कि सबसे पहले इदर std एक में मना लेता हूँ और आपको पता है कि जिसने भी variable जो reference type के होते हैं उनका memory के अंदर जो size होता है वह हमेशा 4bytes को होते हैं जब std अपनी memory allocate करे करना stack के अंदर तो होगा यह कि यह सिरफ 2byte की memory लेगा ठीक है तो इस 2byte के अंदर सिरफ और सिरफ reference store होगा तो मैं इदर इसका नाम लिख देता हूँ कि इसका नाम है std अब भी इसके अंदर कुछ भी नहीं है क्योंकि अब भी हम सिरफ यहां तक पुंचें अब भी यह रोड़ी लाइन एक्जिकी उठी हुई तो इसके अंदर कुछ भी नहीं है मतला इसके अंदर नल है ठीक है तो second क्या हूँ है कि new student का object बना है अब आपजिबल मिल जाए वहां पर object क्रियाट कर देता है तो suppose करें के computer को ना suppose करें computer हमारा कहते है कि आप यहां पर object बनाए student का तो यहां पर student का object बन देगा ठीक है तो वही सेम चीज़े है तो यह वाला portion किस लिए होगा यह वाला portion होगा age के लिए और यह वाला portion होगा marks के लिए ठीक है तो अब आप देख लिए कि हमड़े object बनाया हुए लेकिन इस object का ना कोई नाम नहीं है तो heap के अंदर object का नाम नहीं होता है बलके होता ही है कि जिस तगा वह सेव होता है उसकी memory location का एक address होता है तो suppose करें कि जिस तगा यह save है तो उस memory address का नाम है ABC ठीक है तो अब होगा यह कि जो इसका address है memory का वो address save होजेगा इसके अंदर तो इसके अंदर आजएगा ABC ठीक है तो मैं यह इसका connection यहां बना देता हूँ कि इसका connection इसके साथ है जो अब second line जब execute होगी तो क्या होगा std.age तो std यह ABC है तो वो memory में foreign यहां पर आजएगा तो इसके जब हम age के अंदर जाएंगे तो यहां पर आके यह store कर देगा 10 ठीक है इसके तरह जब जिस इसके तरह जब जो third line execute होगी तो std.box 100 है तो std देखेगा यह इसका reference है तो वो memory में चला जाएगा यह ABC इसका reference है तो इसके marks के अंदर जाके यह store कर देगा 100 अब next time नहीं मैं इदर एक code करता हूँ कि student एक code आप बनाए student std2 उसके अंदर आप वो तमाम value save करते हो जो कि std के अंदर है इसी तरह student std3 उसके अंदर आप वो तमाम value save करते हो जो कि std के अंदर है तो होगा यह कि यह जो student है इसका variable reference का वो बनेगा यहाँ पर तो आपको बता है कि reference type को variable होता है उसका size वो हमेशा 4 bytes ही रहेगा तो memory में एक बनेगा reference type का variable और इसके अंदर वो बड़ी value store होगी जो कि std के अंदर है तो std के अंदर क्या store हो रहा है abc तो यहाँ पर सिर्फ abc store होगा abc तो इस variable का नाम क्या है इसका नाम है std2 इसी तरह यहाँ पर भी एक नया variable बनेगा जब std3 execute होगा तो इसके अंदर भी वो value value आईगी जो कि std के अंदर है और वो है abc तो इसका नाम क्या है std3 ठीक हो गया तो अब आप देखें कि इन तीनों के पास जो reference है वो इसी object का है ठीक है तो इसके पास भी जो address होगा वो इसका है तो यहाँ पर हम आदेंगे इसके पास इसके पास भी जो address होगा वो इसी का ही होगा ठीक है तो next time अगर मैं यह वाला code करूँ कि यहाँ पर मैं आऊ तो मुझे पता चले कि std की जो age है वो 10 नहीं है वो 12 है तो इसा मैं करता हम std.age equal to 12 तो क्या होगा कि std यह वाला variable है ठीक है abc तो वो for a memory में जाएगा तो इसकी जो age है ना इसको कर देगा 12 तो जैसे ही इसने इसको 12 की है तो देखे होगा यह कि जब भी std 2 जब age काल करेगा तो वो फिर यहाँ पर जाएगा तो इसको वो updated value मिलेगी जो कि 12 होगी तो इससे प्रोस का फाइदा यह होगा है कि तो जब भी उसको उसकी value चाहिए होती है तो जब भी उसको उसकी value चाहिए होती है तो हम उसका address दिया देते हैं क्योंकि address हमेशा 4 bytes ही होता है तो अब बेश्या कि यह वरी memory 8 MB की हो यह 8 GB की हो मैं suppose कर लेता हूँ कि इसका size 8 MB है तो जिस तरन हमने पृसले लेक्शन में जब हमने बाल्ड कीती है तो उसका जब हमने object बनाया था तो हमने उसका size भी 8 MB लगाता है तो हम इसका size भी लगते हैं कि यह 8 MB का है अब आप देखें कि जो reference type पर उसका size कितना है उसका size है 4 bytes इसका भी size है 4 bytes और इसका भी size है 4 bytes तो total हमारा जो memory का size होगा इस वक्त वो क्या होगा इदर हम calculate करते है 8 MB plus 4 bytes plus 4 bytes तो total जो हमारा इसका answer आएगा वह आएगा 8.000 0 12 MB ठीक है तो यह देखें कि इस तरह हमारी memory अब 2 मैश कितनी करती है अब हम चाहें जितने अमर्जी variable बनाने stack के अंदर ठीक है उसका size हमेशा bytes में होगा तो वह हमेशा एक ही object को reference कर रहा होगा ठीक है तो देखें कि हमारी memory है उसका size भी हमने manage कर ली है हमने यह भी manage कर ले कि जब एक variable में कोई change आए ठीक है यानि कि मैंने जब std.age करना change किया वही change std2 के अंदर भी आजएगा वही change std3 के अंदर भी आजएगा वह इसलिए आएगा क्यूंकि वह तीनों जो variable है जो reference variables है वह तमाम एक ही object को reference कर रहे होते हैं ठीक है तो यह फाइदा है object oriented programming के approach का कि जिसमें हम कि जिसमें हम जो object बनाते हैं उनके जो type होती है वह हम class रखते हैं तो class रखने से जितनी भी object होंगी कि वह तमाम heat पर store होंगी तो stack में हमेशा उसके variable के address store होंगी ठीक है तो अभी मैंने आपको यह theoretical बता है तो मैं आपको इसका implementation करके बताता हूँ फिर आपको समझ आएगे कि object oriented programming वाकि एक अच्छी टिक्नीक है software development के लिए तो मैं क्या करता हूँ कि इतर एक और मैं बनाता हूँ student std2 equal to std फिर मैं करता हूँ student std3 equal to std तो कल को क्या होता है मैं करता हूँ std की जो age होगी है वह होगी 12 अब मैं देखता हूँ std के अंदर जब age change होई है क्या वह change std2 के अंदर भी आया के नहीं ठीक है वह एक control FI प्रेस करता हूँ और देखें वह change हमारा std2 के अंदर भी आ गया है ठीक है तो वह इसलिए आया है क्योंकि यह तीनों जो variable है std2, std3 या std यह तमाम reference variable है इसके अंदर अड्रेस्ट हो रहा है एक ही object का तो जब उस एक ही object में कुई चेंज होगा तो तीनों को पता जाल देगा क्योंकि तीनों जो variable है वह एक ही object को refer कर रहे होती है तो मुझे मीड़ है कि इस lecture में आपको समझ आए कि value type और reference type में क्या फ़रक है मेमरी में इसके management किसमें हो रही होती है तो जब हम object or dentary programming यूज करते हैं अपनी software development में तो इससे हमारी development कि इतनी robust हो जाती है ठीक है बहुत है memory में भी और performance में भी और प्रफार्मर्स में भी आपको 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 आपको